डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का NCERT का मैथ है, चैप्टर 7, और इस चैप्टर का नाम है फ्रैक्शंस। तो फ्रैक्शंस हम लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, क्लास 3, 4, 5, इन सारे क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन इसका दिया हुआ है। तो फ्रैक्शन जो है, किसी चीज़ को हम जब डिवाइड करते हैं तो उसको फ्रैक्शन के रूप में लिखा जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से ये दो पार्ट है, दो पार्ट में से इसको एक पार्ट जो है इसमें से यूज किया गया है, सेलेक्ट किया गया है, तो इसको हम वन बाई टू लिखते हैं। इस तरह से यहाँ पे 4 पार्ट है और 4 पार्ट में से 1 पार्ट सेट किया गया है, तो इसमें से वन बाई फोर हो जाएगा। इस तरह से फ्रैक्शन को हम लोग समझते हैं और यूज करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये एक पूरा हो गया वन हॉल, एक कोई भी चीज़ जो है वो पूरा हो जाएगा और उसमें से जो पार्ट लिया जाएगा उसको फ्रैक्शन में लिखा जाएगा। तो जो पार्ट यूज होता है वो ऊपर चला जाता है और टोटल पार्ट जितना रहता है वो नीचे चला आता है। जैसे कि यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 है, तो ये 3 पार्ट यूज हो रहा है, मतलब शेडेड है, तो थ्री बाई सेवन हो जाएगा। यहाँ पे कितना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 है, तो 8 में से 1 यूज हो रहा है तो वन बाई एट हो जाएगा। या 8 है यहाँ पे, तो बिल्कुल 8 है, यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाई एट। तो इस तरह से फ्रैक्शन का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे दिया हुआ है a fraction is a number representing part of a whole. तो एक पूरे नंबर का टुकड़े को फ्रैक्शन के रूप में दर्शाया जाता है, दिखाया जाता है इस तरह से। तो आइए मैं आप लोगों को इसका एक एक्सरसाइज बना के दे देता हूँ। यहाँ पे ये है एक्सरसाइज 7.1। तो इसमें विशेष कुछ बनाना नहीं है, समझने के लिए यहाँ ज़्यादा है, इसीलिए मैं आपको पेपर या बोर्ड पे बना के नहीं दे रहा हूँ, आपको स्क्रीन पे ही बना के दे देता हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ क्वेश्चन पढ़ते हैं, write the fraction representing the shaded portion. Shaded portion को यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है फ्रैक्शन के रूप में। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये जो पिक्चर बना हुआ है, तो इसको इक्वली कितने पार्ट में डिवाइड किया गया, 1 2 3 4। Fraction तभी बनेगा जब इक्वल पार्ट में वो डिवाइड रहेगा। तो यहाँ पे 4 पार्ट में डिवाइड है और शेडेड पार्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए कहा गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक लाइन लेते हैं जो फ्रैक्शन लिखा जाता है, तो टोटल पार्ट जो है नीचे लिख देते हैं। टोटल में कितना है, 4 है, तो 4 लिख देते हैं। यहाँ पे मैं माउस से लिख रहा हूँ, हो सकता है अच्छा से लिखा ना पाए, तो आप लोगों को समझना है। 4 लिख दिया मैंने, और यहाँ पे शेडेड पार्ट क्या है, 2, तो 2 ऊपर में चला जाएगा, ये 2, तो क्या हो गया, टू बाई फोर, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे टोटल पार्ट कितना है, 1 2 3 और इधर से 3, तो 3 3 जा 9 हो गया। तो यहाँ पे मैं इसको डिवाइडर ये दे देता हूँ, ये 9 हो गया, टोटल पार्ट कितना हो गया, 9। उसके बाद शेडेड पोर्शन कितना हो गया, 8, सिर्फ 1 खाली है, तो यहाँ पे 8 लिख लेना होगा, एट बाई नाइन हो जाएगा इसका आंसर, यहाँ पे 8 हो गया।
उसके बाद थ्री नंबर में टोटल कितना है, two two four two six two eight, total eight है। तो एक ये लाइन Fraction वाला लाइन लेते हैं और यहाँ पे नीचे में लिख लेते हैं टोटल पार्ट जो है उसको लिखते हैं। तो टोटल पार्ट हमारा एट है तो एट लिख लिए, और उसमें से शेडेड पार्ट क्या है, फोर, तो यहाँ पे फोर लिख लेते हैं। तो ये फोर, तो फोर बाई एट यही इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद इसमें दिया हुआ है टोटल पार्ट यहाँ कितना है फोर, तो यहाँ पे Fraction लाइन टोटल कितना हो गया फोर, और शेडेड पार्ट कितना है वन, तो इसको वन, ये हो गया वन बाय फोर। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। नीचे वाला भी वैसा ही हो जाएगा। फाइव नंबर में यहाँ पे कितना है one two three four five six seven, इसमें टोटल पार्ट सेवन है, तो इसको Fraction वाला लाइन लेते हैं और नीचे में सेवन लिख लेते हैं, ये सेवन हो गया। और शेडेड पार्ट वन टू थ्री, तो यहाँ पे थ्री लिख लेते हैं, ये three by seven, three by seven. और इसमें थ्री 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 कितने बार दिया, थ्री फोर जा ट्वेल्व हो गया, तो यहाँ पे ये Fraction लाइन लिए और नीचे में लिखते हैं ट्वेल्व, तो यहाँ पे ट्वेल्व लिख लेते हैं, ये हो गया ट्वेल्व। और शेडेड पार्ट कितना है थ्री, तो यहाँ ऊपर में लिखते हैं थ्री, ये थ्री, तो थ्री बाई ट्वेल्व ये इसका आंसर हो गया। और यहाँ पे सब शेडेड ही है, सब इक्वल एक ही जैसा है, तो सब शेडेड है। कितना हो गया, दो दो चार दो छः, दो आठ दो दस, टेन हो गया। तो ये लाइन लेते हैं और इसके नीचे टेन, तो सभी शेडेड है, तो ऊपर में भी टेन और नीचे में भी टेन, तो टेन बाय टेन हो जाएगा इसका आंसर, टेन बाय टेन। अब यहाँ ये पिक्चर दिया हुआ है, इसमें टोटल पार्ट कितना है, इसको यहाँ पे Fraction लाइन लेते हैं और ये one two three four five six seven eight nine, total part इसमें है नाइन, तो यहाँ पे नाइन ले लेते हैं। और शेडेड कितना है वन टू थ्री फोर, तो फोर हो गया, तो यहाँ पे फोर लिख लेते हैं, ये हो गया। और दो बचा हुआ है यहाँ पे, इसमें टोटल कितना हो गया एट, एट पार्ट है, तो यहाँ नीचे में हम एट लिख लेते हैं, नीचे एट, और शेडेड कितना है फोर, तो यहाँ हो गया फोर, फोर बाय एट ये हो गया। और लास्ट ये नंबर दिया हुआ टेन नंबर में, तो दो पार्ट टोटल है और जिसमें से आधा पार्ट इसका कलर है, एक पार्ट कलर है, तो यहाँ पे टू और इसका वन पार्ट शेडेड है तो वन, तो वन बाय टू इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आसानी से हम लोग इसको Fraction के रूप में दिखा सकते हैं। विशेष बनाना इसमें है नहीं, विशेष समझना है। नेक्स्ट देखते हैं, ये है क्वेश्चन नंबर टू और ये उसी प्रकार का दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है colour the part according to the given fraction. Fraction यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसके अनुसार आपको इसके पार्ट को कलर करना है, मतलब पहले शेडेड जो दिया था यहाँ पे आपको शेडेड करना है, तो यहाँ पे कलर आप कर सकते हैं, कलर करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ Fraction वन नंबर में दिया हुआ है जैसे कि वन बाय सिक्स, तो ये टोटल पार्ट सिक्स है और इसका वन पार्ट जो है आपको कलर करना है, तो इसका वन पार्ट कलर कर लेते हैं। यहाँ पे किसी एक पार्ट को आप कलर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कलर कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। ये है इसका वन पार्ट जो है मैंने ये कलर कर दिया है। और यहाँ पे टू नंबर में वन बाय फोर, तो यहाँ टोटल फोर पार्ट है। इसका वन पार्ट जो है आपको कलर करना है। तो यहाँ पे वन पार्ट इसका कलर कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका ये पार्ट जो है इसको कलर कर देते हैं। तो मैं कलर कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा। इस तरह से यहाँ पे इसका एक पार्ट कलर कर दिया। और ये क्वेश्चन नंबर थ्री जो दिया हुआ है यहाँ पे वन बाय थ्री, तो इसमें थ्री पार्ट है। अब यहाँ पे वन पार्ट इसका कलर करना है, तो इसको कलर कर लेते हैं। तो किसी भी कलर पार्ट को आप कलर कर सकते हैं। इसको कलर कर लेते हैं। इस तरह से आप इसको बढ़िया से आपको कलर कर देना है कलर से, और यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट जो है इसमें थ्री बाई फोर दिया हुआ है, तो इसका थ्री पार्ट जो है कलर करना है। टोटल फोर पार्ट है, तो यहाँ पे कलर कर लेते हैं हम लोग। इसको यहाँ से करते हैं इस तरह से। यहाँ पे हम लोग इसको थ्री पार्ट इसका कलर कर सकते हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट में दिया हुआ है फोर बाय नाइन, यहाँ तो टोटल नाइन पार्ट है और इसमें से फोर पार्ट को हमको कलर करना है। तो यहाँ पे इसको कलर करने के लिए आप एक ही बार जो है तीन पार्ट को कलर कर सकते हैं इसका। यहाँ पे इसका फोर पार्ट सेडेड हो गया है, इसको कलर कर दिए हैं। इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये कंप्लीट इसका आंसर हो जाएगा, आपको सिर्फ इसमें कलर भरना है। ये कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर थ्री और यहाँ पे क्या कह रहा है, identify the error if any. ये पिक्चर्स को आपको देखना है और आपको बतलाना है कि इसमें क्या मिस्टेक है, क्या गलती है। तो यहाँ पे ये पिक्चर छपा हुआ है, इसमें एक पार्ट सेडेड किया हुआ है और इस तरह का ये छपा हुआ है और इस तरह से ये है और इसका भी पार्ट सेडेड किया हुआ है। और उसके अनुसार से यहाँ पे वन बाई टू लिखा हुआ है, टोटल टू पार्ट है और यहाँ वन पार्ट इसका शेड है, लेकिन क्या ये सही है? और इस तरह से यहाँ टोटल फोर पार्ट है, इसका एक पार्ट शेड है और इसमें टोटल फोर पार्ट है और थ्री पार्ट इसका शेड है। तो यहाँ पे क्या मिस्टेक है? तो ये सारे पार्ट्स जो है, ये सारे पिक्चर जो है वो बिल्कुल भी करेक्ट नहीं है, गलत है, इसमें एरर है। तो फिर क्या एरर है उसको बतलाना है। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक लाइन लिखना है और इस तीनों का आंसर हो जाएगा ये। तो इसको लिखना है divided parts are not equal. तो इसका जो डिवाइड किया हुआ पार्ट्स है वो इक्वल नहीं है, अगर इक्वल होता तभी वो Fraction के रूप में लिखा जा सकता था। तो मैं आपको स्क्रीन पे यहाँ पे लिख के दे दे रहा हूँ, divided parts are not equal, बस यही इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे question number four, what fraction of a day is eight hours. तो क्या Fraction हो जाएगा, Fraction के रूप में हम इसको कैसे लिख सकते हैं? तो इसको लिख सकते हैं एक दिन में कितने आवर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर होते हैं, और एट को उस एट आवर को उसका पार्ट बतलाना है, तो उस हिसाब से आपको Fraction लिखना है इसका। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इस तरह से लिखना है, इसका ये Fraction लाइन हो गया और यहाँ पे टोटल कितना हो गया, टोटल नीचे लिखते हैं हम लोग, तो टोटल हो गया ट्वेंटी फोर। वन डे में कितना आवर्स होता है ट्वेंटी फोर, और इसका एट आवर बोल रहा है तो एट यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं, तो एट बाई ट्वेंटी फोर जो है यही इसका आंसर हो जाएगा। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या कह रहा है, what fraction of an hour is forty minutes. तो एक घंटे में one hour equal to sixty minute होता है, तो टोटल हो गया सिक्सटी और उसका फोर्टी बोल रहा है तो वो ऊपर में आ जाएगा। तो यहाँ पे एक Fraction लाइन लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का, तो ये हो गया और टोटल कितना हो गया सिक्सटी। वन आवर में कितने मिनट होते हैं सिक्सटी, तो यहाँ पे सिक्सटी ले लेते हैं और उसका फोर्टी मिनट, तो यहाँ ऊपर में हो जाएगा फोर्टी, तो फोर्टी बाय सिक्सटी यही इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। इसके आगे का क्वेश्चन जो है हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे कंप्लीट करेंगे। तो अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल में बने रहिए। अभी कई सारे क्वेश्चन बाकी हैं और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।